Hello students, I am Satnam and this is your Hindi lecture. Students, आज हम लोग करने जा रहे हैं आप लोगों के हिंदी पद्य में रुबैया, जिसे कि फिराक गोरखपुरी जी द्वारा रचा गया है। इसमें जो कवि हैं उन्होंने माँ और बेटे के बीच के आपसी प्रेम को यहाँ दर्शाया है, दिखाया है कि किस प्रकार एक माँ जो है वो अपने बच्चे का पालन पोषण करती है, उसे नहला रही है, झूला झुला रही है, कैसे उसे सुंदर सा नहला के सुंदर कपड़े डलाती है और उसकी बलैयाँ ले रही है। ठीक है, अब देखिए फ़र्स्ट लाइन देखिए इसमें, आँगन में लिए चाँद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी। अब देखिए यहाँ क्या कहा गया है कि जो माँ है वो अपने उस चाँद के टुकड़े को यहाँ उसके बालक को बताया गया है। एक माँ का जो बच्चा होता है वो उसके लिए चाँद का टुकड़ा होता है, इसलिए यहाँ कहा गया है कि जो माँ है वो आँगन में उस चाँद के टुकड़े को लेकर खड़ी है और अपने हाथों से उसे गोद में भरकर झुला रही है। समझ गए? ठीक है, यानी कि देखिए हाथों पे झुलाती उसे गोद भरी। अब यानी उसे गोद में उसने ले रखा है और उसे अपने हाथों से वह झुला रही है, यानी उसे ऊपर नीचे बार बार झूले दे रही है। रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिल खिलाते बच्चे की हँसी। तो अब यहाँ पर क्या बताया गया है कि जब वह जो माँ है वो अपने बच्चे के द्वारा को मतलब जो अपने बच्चे के प्रति अपना प्रेम जो प्रकट कर रही है बार बार उसे ऊपर उछाल कर, तो क्या यहाँ पर बताया गया है कि रह रह के हवा में जो लोका देती है, यानी कि जब माँ बार बार उसे ऊपर हवा में उछालती है तो जो बालक है वो खूब खुश होता है और हंसता है और उस बच्चे की हँसी चारों ओर गूंज उठती है। देखिए यहाँ लिखा है ना, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हँसी, क्योंकि जब माँ उसे बार बार हवा में ऊपर उछालती है तो बच्चा खुश होकर हंसता है और उस बच्चे की हँसी जो है वो चारों ओर गूंज उठती है। ठीक है, एक बार फिर देख लीजिए, आँगन में लिए चाँद के टुकड़े को खड़ी, हाथों पे झुलाती है उसे गोद भरी। अब क्या है कि बच्चे को माँ आँगन में लेकर खड़ी है और वह उसे चाँद का टुकड़ा नजर आ रहा है, यानी उसे अपना बालक बहुत सुंदर नजर आता है और उसे वह गोद में लेकर झुला रही है। और जब वह उसे बार बार हवा में झुलाती है तो बच्चा खुश होकर हंसता है और उसकी जो हँसी की आवाज़ है, जो गूंज है, वो चारों ओर वातावरण में गूंज उठती है, यानी कि वही हँसी सुनाई देती है। ठीक है, अब इसका अगला नेक्स्ट देख लीजिए।
देखिए, नहला के छलके छलके निर्मल जल से उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके। अब क्या है, वो उसे नहलाकर लाई है और उसके छलके छलके यानी कि जो मतलब उसके बालों से जो पानी है वो गिर रहा है, टपक रहा है। निर्मल यानी साफ यानी जल यानी पानी, जो उसकी उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके, जो माँ है वो उसे नहला कर लाई है और उसके पानी और सॉरी उसके बालों से पानी निकल रहा है उलझे हुए गेसुओं में कंघी करके। अब जो उसके उलझे हुए बाल हैं, गेसुए बालों को कहा जाता है, जो उसके उलझे हुए बाल है उसमें वह कंघी करती है और उसके शरीर से, उसके बालों से छल-छल पानी टपक रहा है। किस प्यार से देखता है बच्चा मुंह को जब घुटनियों में लेके पिन्हाती कपड़े। अब जब उसकी माँ नहलाने के बाद उसको अपनी बाहों में लेकर, अपनी गोदी में बिठाकर, यानी कि जब अपने घुटनों में लेकर उसको कपड़े पहनाती है तो वो अपनी माँ की तरफ बड़े ही प्रेम से देखता है। ठीक है, एक बार फिर देख लीजिए। नहला के छलके छलके निर्मल जल से उसकी माँ जो है वो साफ पानी से अपने बच्चे को नहलाकर लाई है और उसके शरीर से पानी टपक रहा है और वह उसके उलझे हुए बालों में सॉरी बालों में कंघी करती है और जब वह उसे अपने घुटनों में लेकर उसको कपड़े पहनाती है तो बच्चा जो है, जो बालक है, वो अपनी माँ को बड़े ही प्रेम से देखता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमने दो प्रसंग किए हैं और दोनों में ही माँ और बालक के आपसी प्यार का यहाँ पर वर्णन किया गया है। और अगर स्टूडेंट्स आपको अगर इन दोनों में फिर भी कोई समझने में या कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। Okay students, thank you.